पाकिस्तान और भारत की लड़ाई विश्वविख्यात है। न जाने कितनी विवादों को लेकर दोनों ही देशों के बीच संघर्ष होता चला आ रहा है। जिस कड़ी में एक बार फिर दोनों देश आपस में भिड़ चुके हैं और इस बार झगड़े की वजह है चावल। जी हाँ, आपने सही सुना, इस बार जंग का कारण बना है बासमती चावल, जिसे लेकर दोनों ही देशों के बीच खींचतान जारी है। आखिर चावल को लेकर ऐसी क्या मुश्किल खड़ी हो गई जिसके लिए दोनों देश आमने सामने आ गए? चलिए विस्तार से जानते हैं। दरअसल भारत और पाक बासमती चावल का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाले देश माने जाते हैं। वहीं चावल से बनी खीर और बिरयानी दोनों ही देशों का पसंदीदा व्यंजन है। ऐसे में भारत और पाक दोनों ही इस फसल पर अपना नाम कायम रखना चाहते हैं। मतलब यह है कि दोनों ही देश यूरोपीय यूनियन की ओर से मिलने वाले बासमती के विशेष ट्रेडमार्क पर अपना नाम काबिज करना चाहते हैं। विशेष ट्रेडमार्क यानी प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, जो उन फसलों पर मिलता है जिनका एक विशिष्ट भौगोलिक मूल क्षेत्र होता है। बता दें कि हाल ही में भारत ने बासमती चावल पर पीजीआई के लिए यूरोपीय यूनियन में आवेदन दिया है, जिसके बाद भारत को बासमती के टाइटल का मालिकाना हक मिल जाएगा। लेकिन इस पर पाक सरकार ने विरोध जताया है। उसका कहना है कि यह टाइटल भारत अपने नाम नहीं कर सकता, क्योंकि इस पर उसका अधिकार है। मालूम हो कि सिर्फ भारत और पाकिस्तान ही ऐसे दो देश हैं जो पूरे विश्व में बासमती चावल का निर्यात करते हैं। वहीं संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों के मुताबिक भारत विश्व का सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश है, जिसकी इससे होने वाली सालाना आय 6.8 अरब डॉलर है। वहीं पाक 2.2 अरब डॉलर की सालाना आय के साथ चौथे स्थान पर है। बता दें कि पहले से ही भारत को दार्जिलिंग चाय, कोलंबिया कॉफी और कई फ्रेंच उत्पादनों पर पीजीआई टैग मिला हुआ है। ऐसे में बासमती को लेकर भारत और पाक के बीच जंग बरकरार है। वहीं पीजीआई हासिल करने के भारत के इस कदम का विरोध करते हुए लाहौर की अल बरकत राइस मिल्स के को ऑनर गुलाम मुर्तजा ने कहा है कि यह हम पर परमाणु बम गिराने जैसा है। वह हमारे बाजारों को हड़पना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ भारत की ओर से इंडियन राइस एक्सपोर्ट्स एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष विजय सेतिया ने अपनी बात रखते हुए कहा है कि दोनों ही देश लगभग 40 सालों से बिना किसी विवाद के दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बासमती का निर्यात करते आ रहे हैं। ऐसे में मुझे नहीं लगता कि भारत को बासमती पर पीजीआई मिलने से कुछ होगा। वहीं इस मुद्दे पर दोनों देशों के बीच विवाद बढ़ते देख यूरोपियन कमीशन के एक प्रवक्ता ने दोनों देशों को सलाह दी है कि यूरोपीय संघ के नियमों के अनुसार भारत और पाक को सितंबर तक एक सौहार्दपूर्ण प्रस्ताव पर बातचीत की कोशिश करनी चाहिए ताकि इस मतभेद को जल्द सुलझाया जा सके।